Hello friends, welcome in my YouTube channel study bricks. आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो N T P C, R R B, C TET, U P TET exams में पूछे जा सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, भोजन का अनिवार्य अवयव है ग्लूकोज, स्टार्च, कार्बोहाइड्रेट या प्रोटीन। तो भोजन का जो अनिवार्य अवयव होता है या इसको कहेंगे एलिमेंट जो होता है जो हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है, ये होता है कार्बोहाइड्रेट, जो हमारी बॉडी को क्या देता है, एनर्जी देता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, दांतों और हड्डियों के लिए कैल्शियम की आवश्यकता होती है। इसके अलावा कौन सा तत्व हड्डी और दांतों के लिए आवश्यक होता है? हमारी बोन्स और जो हमारे टीथ बने होते हैं कैल्शियम के बने होते हैं। इसके अलावा भी एक एलिमेंट होता है जिंक, कोबाल्ट, आयरन या फास्फोरस। तो इसमें जो राइट आंसर है वो है फास्फोरस। कैल्शियम और फास्फोरस मिलकर हमारी बोन्स और हमारे टीथ का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट है, चावल व गेहूं में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में विद्यमान रहता है? विटामिन में, स्टार्च में, वसा में या ग्लूकोज में? तो चावल व गेहूं में जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो स्टार्च की फॉर्म में होता है। तो इसका राइट आंसर है स्टार्च। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, यदि किसी मरीज को रात में ना दिखा दिखने की बीमारी है तो डॉक्टर उसे कौन सा विटामिन भोजन में शामिल करने को कहेगा? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी। तो अगर उसे रात को ना दिखने की बीमारी है तो वो रतौंधी है और ये होती है विटामिन ए की कमी से। और विटामिन ए जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है वो पपाया और गाजर में पाया जाता है। तो इसमें विटामिन ए के भोजन में शामिल करने को कहा जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर है फाइव, विटामिन बी वन की कमी से होने वाले रोग बेरी बेरी का प्रमुख लक्षण क्या है? अंधेरे में कम दिखाई देना, बच्चे की मानसिक विकलांगता, अस्थियों का मुलायम होकर मुड़ जाना या घाव भरने में अधिक समय लगना। तो विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है और इसमें क्या होता है, हड्डियों का मुलायम होकर मुड़ जाना, हड्डियां इसमें मुलायम होकर मुड़ जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर है, अस्थियों का मुलायम होकर मुड़ जाना, ये इसके लक्षण होते हैं। नेक्स्ट देखिए, संतुलित भोजन में वसा की उपयुक्त मात्रा का सेवन करना आवश्यक होता है क्योंकि यह ऊर्जा को उत्पादन करने में सहायक होती है, कोशिका झिल्ली की संरचना में मुख्य भूमिका निभाती है, ऊर्जा संचित करती है या उपरोक्त सभी। तो जो वसा का कार्य होता है ये क्या होगा, तीनों ही ऑप्शन राइट हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, उपरोक्त सभी के ये वसा के कार्य होंगे। नेक्स्ट देखिए, कौन सी ग्रंथि मेलेटोनिन हार्मोन का स्रावण करती है? थायराइड, थाइमस, पीनियल या पीयूष ग्रंथि। तो पीनियल ग्रंथि जो होती है ये मेलेटोनिन हार्मोन का स्रावण करती है। नेक्स्ट है, पीनियल ग्रंथि का संबंध किस चक्र से है? सोने जागने, उठने बैठने, खाने पीने या चलने घूमने के। तो पीनियल ग्रंथि का जो संबंध होता है ये सोने जागने के चक्र से संबंधित होती है। जो हम रात को सोते हैं, सुबह जगते हैं, तो ये पीनियल ग्रंथि के कारण ही ये संभव हो पाता है। तो इसका राइट आंसर है सोने जागने के चक्र से। और इससे पीनियल ग्लैंड से कौन सा हार्मोन निकलता है? मेलेटोनिन हार्मोन निकलता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट, थायराइड ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है? आमाशय में, वृक्क में, मस्तिष्क में या श्वास नली में? तो जो थायराइड ग्लैंड होती है ये हमारी श्वास नली में स्थित होती है और इससे थायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है। थायराइड जो ग्लैंड होती है ये आगे की तरफ होती है, जबकि इसी के पीछे जो है कौन सी ग्लैंड होती है? पैराथायराइड ग्लैंड होती है, जिससे पैराथायरॉयड हार्मोन हार्मोन निकलता है। नेक्स्ट है, आपातकालीन हार्मोन किसे कहा जाता है? तो एड्रेनालिन को आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है और ये किससे निकलता है? एड्रिनल ग्लैंड से निकलता है। और इस ये क्या करता है, जब भी हम आपातकालीन स्थिति में होते हैं तो इससे एड्रेनलिन निकलता है जो हमारे बी पी को बढ़ा देता है, हमारे रोंगटे खड़े कर देता है, हमारे क्रोध की अवस्था में हमारी बॉडी को कंट्रोल में रखता है। तो ये एड्रेनलिन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, लैंगरहैंस की दीपिकाएं कहाँ स्थित होती हैं? मस्तिष्क में, आमाशय में, लीवर में या अग्नाशय में? तो लैंगरहैंस की जो दीपिकाएं होती हैं ये अग्नाशय में स्थित होती हैं और इससे अल्फा सेल्स और बीटा सेल्स का स्रावण होता है जो हमारे इंसुलिन को नियंत्रित करती है। हमारी बॉडी में क्या करती है? इंसुलिन हार्मोन का नियंत्रण करती है। और ये इंसुलिन क्या होता है? ये ग्लूकोज का जो बॉडी में रेगुलेशन है उसको कंट्रोल में रखता है। बॉडी को बॉडी शुगर का जो कंट्रोल होता है वो अग्नाशय की जो हार्मोन निकलता है इंसुलिन, इसकी वजह से होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, कौन सी ग्रंथ अंतःस्रावी ग्रंथि मधुमेह को नियंत्रित करने वाले हार्मोन को स्रावित करती है? एड्रिनल, अग्नाशय, थायराइड या पीयूष ग्रंथि? तो अभी हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो ये अग्नाशय ग्लैंड होती है, पैनक्रियाज जिसको हम कहते हैं, इससे इंसुलिन निकलता है और ये मधुमेह को नियंत्रित करती है। यदि कोई व्यक्ति ग्वाइटर नामक रोग से ग्रस्त है तो इस व्यक्ति की कौन सी ग्रंथि ठीक से कार्य नहीं कर रही है? एड्रिनल, अग्नाशय, पीयूष या थायराइड ग्रंथि। तो गोइटर अगर हो गया है तो थायराइड ग्लैंड ठीक से कार्य नहीं करती, जिससे क्या होता है, गले में एक आ, आ, क्या बन जाता है, मोटी गांठ सी बन जाती है, भारीपन सा आगे को आ जाता है, तो ये फूला हुआ हिस्सा हो जाता है, तो इसी को हम गोइटर कहते हैं। तो थायराइड ग्लैंड की वजह से ये गोइटर नामक रोग रोग हो जाता है और आयोडीन की कमी से भी होता है क्योंकि थायराइड का इस पर कंट्रोल नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए, वृक्क के ऊपर कौन सी ग्रंथि उपस्थित स्थित होती है? अग्नाशय, यकृत, पीयूष या अधिवृक्क ग्रंथि। तो किडनी के ऊपर जो ग्लैंड होती है वो होती है अधिवृक्क ग्रंथि, जिसको हम एड्रिनल ग्लैंड कहते हैं। और इसमें दो भाग होते हैं, क्या होता है, कॉर्टेक्स और मेडुला। तो ये जो इसका राइट आंसर होगा अधिवृक्क ग्रंथि। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन कौन सी ग्रंथि से निकलते हैं? ये क्या है, अग्नाशय से, अंडाशय से, थाइमस से या अधिवृक्क ग्रंथि से? तो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन जो निकलते हैं ये अंडाशय से निकलते हैं।
और ये फीमेल हार्मोन होते हैं। इससे क्या होता है, जो फीमेल्स होती हैं उनमें सेकेंडरी करेक्टर होता है और जो उनमें फीडिंग का प्रोसेस होता है या फिर उनमें जो डिलीवरी प्रोसेस होता है, ये सब यही हार्मोन इसको क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं। तो ये थे फ्रेंड्स साइंस के इम्पोर्टेंट फिफ्टीन क्वेश्चंस। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.